हेलो फ्रेंड्स ग्यानी स्टूडियो में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है उम्मीद करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगी दोस्तों यदि आप मेरे चनलों से जुणना चाहते हैं तो नीचे दिए रेड कलर के सब्सक्राइब बेटन पर क्लेक चरूर करें तो चलि आपको बोन कैंसर याने की हड्डियों का कैंसर है तो फिर आपके सरीर में इसके कौन-कौन से लक्षन दिख सकते हैं दोस्तों वैसे तो बोन जो कैंसर होता उसके लक्षन बहुत ही सामाने होते हैं लेकिन यह लक्षन यदि आपके सरीर पर रेगलर दिखाई देते हैं तो फिर आपको इसमें समखलने की जरूरत है क्योंकि ये बोन कैंसर यानि हड़ियों के कैंसर के लक्षण हो सकते हैं दोस्तो हड़ियों के कैंसर के लक्षण अक्सर कैंसर के अलाबा अन्य स्थितियों की वजह से सुरू होता है जैसे कि चोट या फिर गठिया अगर ऐसी कोई समस्या बिना कारंग लंबे समय तक बनी रहे तो आपको आपने चिकित्सक से जरूर कंसल्ट करना चाहिए दोस्तो सबसे पहली बात है प्रभावित हड़ी में दर्द की सिकायत बोन कैंसर के रोगियों में आम होती है प्रात्मेक रूप से इसे से होने वाला दर्द जो है वह कंट्रोल नहीं होता है रात के समय जब हड़ी का उप्योग होता है उधारंग के लिए कि जैसे आप पैदल चल रहे हैं तो पैरों में दर्द होना तो दर्द इस्तित और खराब हो जाती है जैसे जैसे कैंसर बढ़त है गतिविधी के साथ दर्द बढ़ता है जैसे जैसे आपकी एक्टिविटीज बढ़ती जाती है वैसे वैसे आपका दर्द बढ़ता जाता है यदि किसी व्यक्ति पर पैर इसमें सामिल हो तो फिर वह लगड़ा भी हो सकता है दोस्तों इसके अलाबा सूजन जिस जगह प दर्द हो रहा है और आपको वहां गाठ या फिर द्रब्यमान महसूस होने की संभावना लग रही है तो फिर आप इसमें संभलिए क्योंकि यह बोन ट्यूमर याने हड्डियों के कैंसर का संकेत हो सकता है वही दोस्तों यदि फ्रैक्चर हुआ है बोन कैंसर उन हड्डियो को कमजोर बना सकता है जिसमें वह विक्सित होता है लेकिन जादतर पाया गया है कि हड्डियों में फ्रैक्चर नहीं होते हैं अस्ती कैंसर प्रभावित लोग आमतोर पर उनके एक अंग में अचानक गंभी दर्द कानुभा करते हैं जो कि कुछ महिनों तक पीड़ा दायक हो सकता है यदी कोई वक्ति बोन जो कैंसर है उससे प्रभावित हो गया है तो फिर उसकी जो रीड की हड्डियों में है उसमें जो कैंसर की या ट्यूमर की तंत्रिकाओं में दवाव बना रहे सकता है और यदी आपको सुन्पन या फिर जंजनी महसूस होती है यानि कि अलावा कुछ इसके अन्य लक्षग होते हैं जैसे कि यदि आपका बजन घट रहा है वो भी तेजी से आपको लगातार ठकान महसूस होती है यदि आप जादा समय तक पैदल चलते हैं तो फिर आपके हाथ पैरों में जोडों में दर्द महसूस होता है इसके साथ ही यदि कैं कैंसर सरीर के आंतरे कंगों में फैलता है तो यह अन्य लक्षग भी पैदा कर सकता है उदाहरल के लिए यदि कैंसर फेफगां में फैलता है तो फिर आपको स्वांस लेने की परिशानी भी हो सकती है तो दोस्तों यह तो कुछ ऐसे लक्षग जो की बोन कैंसर के होते हैं उ सबसे पहले आपके पास तक पहुँच चके